नमस्कार दोस्तों, गिलोई हमारे स्वास्त के लिए बहुत फायदे मंद होता है, इसको अमरीता के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये बहुत गुनकारी होता है गिलोई की पतियों में फोस्फोरस, प्रोटीन, केलसियम और तना में स्टार्च पाया जाता है, और साथ ही साथ इसमें एंटिबायोटिक और एंटिवाइरल तत्व भी पाया जाता है ये हमारे शरीर की रोग परतिरोधक चमता को भी मजबूत करता है, गिलोवे कफ रोग और वात लोग में भी लफकारी होता है, ये गर्म ताशीर का माना जाता है आप इसका काढ़ा बनाकर या जूस बनाकर भी ले सकते हैं, ये हमारे शरीर की सफाई करता है और साथ ही साथ किड़नी और लीवर में भी जमी गंदगी को बाहर निकालता है गिलोवे शुगर को नियंतरित करने, सूजन कम करने और गाठिया रोग से लड़ने में भी सहायक होता है, ये हमारे पाचन तंत्र को सुधारने में भी काफी मददगार होता है और साथ ही साथ ये हमारे यादाश को भी बढ़ाता है, तो चलिए जानते हैं गिलोवे के और भी कए स्वास्त लाव के बारे में पीलिया में लाव उकारी गिलोवे का सेवन करने से पीलिया रोग ठीक हो जाता है इसके लिए गिलोवे के तने का काढ़ा बना कर या इसके पत्तो को पेस कर जूस पीने से इसके पीलिया में जल्द ही रहत मिलती है कान के दर्द को दूर करे गिलोवे कान के दर्द को भी ठीक करने में सहायक होता है इसकी पत्तो का रस निकाल कर थोड़ा गुनगुना करके कान में डालने से कान का दर्द ठीक होता है आखों के रोग दूर करे गिलोई का रस आखों की रोगों को ठीक करने में भी सहायक होता है इसके रस के सेवन से आखों के रोग तो दूर होते ही है साथ ही साथ ये रस हमारे आखों की रोशनी बढ़ाने में भी मददगार होता है गिलोई रस को आवला के रस के साथ मिला कर पीने से आख का रोग जल्द ठीक होता है मुटापा कम करे गिलोई के रस का सेवन करने से मुटापा भी कम होता है अगर आप रोजाना एक गिलोई के पत्तों का रस पीते हैं तो आपका मुटापा जल्द ही कम होने लगेगा बुखार में लाफकारी गिलोई पहुत ही गुनकारी होता है इसका रस बार बार होने वाले बुखार या डेंगू मलेरिया जैसे बुखार को भी ठीक करता है इसके रस में सहद मिला कर पीने से कैसा भी बुखार और पुरानी से पुरानी खासी सर्दी जल्द ही ठीक हो जाता है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें थांक यू